कहानी की सुरुवात में हेली को दिखाया जाता है जो आज के स्विमिंग प्रैक्टिस के दोरान हार जाती है फिर हेली जब अपना कपड़ा चेंज करने जाती है इसके पास में बैथ का वीडियो कॉल आता है जो इसकी बड़ी सिस्टर है और वो इसे यहां चल रहे तुफान के बारे में बताती है फिर हेली को पता चलता है कि उसके फादर अभी तक घर वापस नहीं आये है और किसी के कॉल का रिपलाई भी नहीं कर रहे या जानकर हेली तुरंत अपने फादर को खोजने निकल जाती है जबकि इस समय तुफान चल रहा था और भारी बारिस भी हो रही थी तभी रास्ते में हेली को पुलिस आफिसर वेन मिल जाता है जो बेत का एक्स बॉइफरेंड है वो हेली को बताता है कि रास्ता बंदो चुका है इसलिए वो उसे आगे नहीं जाने दे सकता लेकिन हेली नहीं मानती और बगल के रास्ते से होकर आगे चली जाती है फिर वो अपने फादर क यहाँ इसे केवल सूगर मिलती है लेकिन इसके फादर यहाँ पर नहीं होते इसके बाद हेली सूगर को अपने साथ लेती है और अपने पुराने घर के दन क इसे के फादर नहीं वहां बार के द schemes दलता और इसके फादर के गद आनल्सоды करें Cut लेकिन उनका फोन कीचन में ही पड़ा होता है तबी इसे गैराज से सुगर के भॉंकने की अवाज आती है जो नीचे बेस्मेंड की तरफ देख रही थी या देखते ही हेली अपने फादर को खोजने नीचे चली जाती है फिर कुछ समय के बाद इसे एक पाइप के ऊपर के निसान होते हैं अब हेली तुरंत अपने फादर को एक प्लास्टिक के ऊपर रखती है और उनको यहां से बाहर ले जाने लगती है लेकिन इसी वक्त यहां एक क्रोकोडाइल आ जाता है यह देख हेली अपने फादर के साथ एक जगा पर चली जाती है जहां पाइप की व पर बैत का कॉल आने लगता है लेकिन अब इसका फोन बाहर गिर गया था फिर हेली किसी तरह से अपने फोन के पास आती है लेकिन क्रोकोडाइल भी बगल में था इसके बाद हेली इमरजंसी नंबर पर कॉल करती है लेकिन इसी वक्त यहां दूसरा क्रोकोडाइल भी आ जा लेकिन फिर भी हेली एक सेफ जगा पर आ जाती है इधर केलर को हेली की चिंता होने लगती है फिर हेली बताती है कि मैं एक सेफ जगा पर हूँ इसके बाद हेली अपने जखमी पैर पर कपड़ा बांध लेती है और अब हेल्प खोजने के लिए घर के फ्रंट की तरफ आने ल अब हेली उनको लगातार आवाज देने लगती है फिर इसमें से मार्क नाम का आदमी इसे नोटिस करता है लेकिन तभी इसके साथ वाले लड़की पर क्रोकोडाइल अटैक कर देता है या देखते ही मार्क तुरंत अपने भाई इस टेन को बुलाने जाता है जो अभी भी अं कर देते हैं और इस तरह से ये तीनों मारे जाते हैं जिसे देख हेली को बहुत बुरा लगता है इसके बाद केलर हेली को यहां से बाहर निकलने का एक और तरीका बताता है फिर हेली जैसे ही उस जगह पर पहुंचती है इसके उपर बहुत से मकड़े आ जाते हैं लेकिन फ जात तुफान भी तेज होने लगता है जिसकी वज़ा से कुछ ही समय में यह पूरी जगा पानी में डूब जाएगी तभी इसी वक्त वेन हेली को खोजने आ जाता है या देख हेली और केलरी से आवाज देने लगते हैं जिसके बाद वेन इनकी आवाज सुन लेता है और बे तभी इसकी नजर जूले वाले जंजीर पर जाती है जिसमें कोई चीज फसी हुई थी यह देख पुलिसमैन वहाँ चेक करने जाता है लेकिन तभी जंजीर तूट जाती है और अब यह देखने के बाद पुलिसमैन भागने लगता है लेकिन इसको बहुत सारे पकड़ लेते हैं और बुरी तरह मार डालते हैं तभी इधर क्रोकोडाइल वेन को भी पकड़ लेता है और इसे पानी में खीच लेता है यह देख हेली इसकी हेल्प करने जाती है लेकिन वो कुछ नहीं कर पाती और क्रोकोडाइल वेन को मार देता है जिसके बाद हेली तुर पर आवाज करने लगता है जिसकी वजह से क्रोकोडाइल डिस्ट्रैक्ट होने लगते हैं और हेली पानी के अंदर आगे बढ़ने लगती है तभी केलर के तरफ एक क्रोकोडाइल आ जाता है लेकिन वो इसके ट्रैप में फंस जाता है और केलर इसको जखमी कर देता है इधर ह हेली सीधी के पास पहुचने वाली होती है लेकिन इसी वक्त क्रोकोडाइल यहां भी आ जाता है फिर हेली अपना रास्ता चेंज कर देती है और एक ऐसी जगा पर आ जाती है जहां पुलिसमैन की डेड बोडी और क्रोकोडाइल के बहुत सारे अंडे होते हैं लेकिन इसी वक प्रक्त ड्रेन पाइप से यहाँ एक और क्रोकोडाइल आ जाता है, फिर हेली चुपके से पुलिसमान की गन ले लेती है, लेकिन तभी क्रोकोडाइल भी इसका हाथ पकड़ लेता है, या देख हेली लगातार फारिंग करती है, और आखिरकार इसको मार देती है, इसके बाद हेली ड्रेंट पाइप से होकर बाहर की तरफ आने लगती है लेकिन यहां भी क्रोकोडाइल घूम रहा था फिर हेली चुपके से बाहर आती है लेकिन क्रोकोडाइल फिर भी इसको देख लेता है इसके बाद हेली तुरंत यहां से भागती है और पानी से बाहर आ जाती है वही हेली केलर के अंदर से पानी निकालती है जिसके बाद केलर होस में आ जाता है और इसकी जान बच जाती है फिर दोनों यहां से कार में निकलने का प्लान बनाते हैं लेकिन चारो तरह बहुत जदा पानी भर गया था तभी केलर की नजर बोट पर जाती है जिसकी मदद से दोनो यहां से बाहर जा सकते थे लेकिन वह बोट इन से काफी दूर थी और इनके सामने ही क्रोकोडाइल घूम रहे थे फिर भी दोनों के पास कोई और आप्सन नहीं होता और दोनों सुगर के साथ बोट के तरफ जाने लगते हैं इसके बाद हेली तैरने लगती है और कर दूर फेक देती है जिसके बाद ये लोग एक दूसरे से अलग हो जाते हैं इधर हेली को पुलिसमैन वाली वाकी टॉकी नजर आती है फिर वो किसी तरह इसके पास आती है और इस पर आफिसर को यहां की पूरी सीच्वेसन बताती है लेकिन आखिर में वाकी टॉकी भी बं सिस करता है लेकिन क्रोकोडाइल इसके एक हाथ को तोड़ देता है फिर हेली इसे बचाने यहां पर आती है जिसके बाद क्रोकोडाइल इसका पीछा करने लगता है फिर हेली भागती है और बातरूम वाले जगह में छुप जाती है तभी इसे एक आइडिया आता है वो दर अस्क्यू हेलिकॉप्टर नसर आता है जिसके बाद वो फलेयर लाइट से उनको इसारा करने लगती है लेकिन इसी वक्त क्रोकोडाइल फिर से इस पर अटाक कर देता है या देख हेली अपने फादर को छट पर जाने के लिए कहती है लेकिन अब क्रोकोडाइल इसके हाथ को पकड़ लेता है फिर भी हेली हार नहीं मानती और फलेयर लाइट से इसको जखमी करने के बाद बाहर आ जाती है फिर भी क्रोकोडाइल इसका पीछा नहीं छोडता लेकिन इसी बीच वो पानी के बहाव के साथ यहां से चला जाता है जिसके बाद हेली भी छट के उपर आ अब कुछ देर में रेस्क्यू टीम भी यहां पर आ जाती है जिसके बाद हेली फलेयर लाइट से इनको इसारा करती है और वो इनको देख लेते हैं जिसके बाद मूवी यहीं पर एंड हो जाती है अब अगली वीडियो परसों अप्लोड होगी लेकिन अगर आपने पिछल का वीडियो मिस कर दिया हो फिर लेफ्ट वाली वीडियो को जरूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर देना